फ्रेंड्स, मैं बताने जा रहा हूँ आपको दूध से कुल्फ़ी बनाने का आसान तरीका। इसके लिए मैंने क्या लिया है, दो पाउच जो है 500 सौ की होल मिल्क लिया है। होल मिल्क मतलब मैंने अमूल की थैली ली है जो फुल क्रीम है, क्योंकि ये स्टैंडर्ड होती हैं और इसमें सिक्स परसेंट फैट और नाइन परसेंट एस एन एफ होती है। और बाकी दूधों का जो है कोई गारंटी नहीं कि उसमें कितना फैट है कितना परसेंट है, क्योंकि दूध में आजकल जो है मिलावट का कोई पता नहीं है। तो ज़्यादा दूध बिल्कुल भैंस डेयरी के नीचे भैंस का लें या स्टैंडर्ड दूध लें। मैंने अमूल की दो पाउच लिए हैं और जो मैंने खाली कर लिया है इनको, और खाली करके इसको मैंने कढ़ाई में जो एक कढ़ाई ली है, जिससे कि जो है मेरा पानी जल्दी ऑपरेट हो जाए, दूध कंडेंसेशन हो जाए। और दूध का कंडेंसेशन किया जा रहा है और दूध जो है उबल रहा है और बहुत अच्छी तरह उबलने लगा है। और उसको दूध को बीच बीच में चलाते रहना है, जिससे दूध हमारा कहीं लगे ना। तो जो एक लीटर दूध जो मैंने लिया है वो करीब इसका थर्टी परसेंट दूध जो है इवेपोरेट होना चाहिए, क्योंकि दूध में क्या होता है, पंद्रह परसेंट सॉलिड है, एट्टी फाइव परसेंट वाटर है। वाटर इवेपोरेट हो रहा है और आप देख रहे हैं तो कढ़ाई में लेवल जो है दूध का धीरे कम हो गया है। दूसरा मैंने क्या लिया है, डेढ़ छोटी कटोरी जो है शुगर ली है। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मैं गर्म करूंगा और इसको घोलूंगा। पानी कम से कम मात्रा में लेना है और चीनी को इतना करना है कि चीनी कैरमलाइज हो जाए। चीनी थोड़ा सा गर्म होने पर क्या हो जाएगी, कैरमलाइज कलर हो जाएगी, चॉकलेट कलर बन जाएगा इसमें। जो हमारे icecream में जो है, दूध की icecream में, दूध की कुल्फी में बहुत अच्छा कलर देगा। बस चीनी जो है पार्टली मेल्ट कर लेनी है मुझे और मेल्ट करके ये कैरमलाइज हो जाएगी। देखो इसमें कितना खूबसूरत कलर आ गया है। और इस चीनी को जो मैं इस दूध में डाल दूंगा। चीनी दूध में डाल दी गई है, चीनी दूध में डाली जा रही है और दूध का कलर देखा आपने चेंज हो गया है, पेल येलो हो गया है। ये बहुत ही अच्छी कुल्फ़ी या icecream बनने वाली है। अगर सांचों में डाल दो तो या कुल्फ़ी बन जाती है और अगर ट्रे में जमा दो तो icecream बन जाती है। और बहुत ही टेस्टी और रबड़ी टेस्टी बनाएगी ये कुल्फ़ी। और इसमें इन्होंने घोल के क्या किया है, दस ग्राम जो है अरारोट पाउडर जो है पानी में घोल कर डाल दिया है, जिससे और इसके अंदर मलाईदार कुल्फ़ी बन जाएगी, मलाईदार कुल्फ़ी बन जाएगी।
जो अक्सर हलवाई लोग भी जो है मलाई डालने के लिए अरारोट डालने का इस्तेमाल करते हैं, वही मैंने यहाँ किया है। ये सब घर की चीज़ें हैं और होममेड Icecream बन रही है और होममेड कुल्फ़ी बन रही है। और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होगी, बहुत ही जायकेदार होगी। और गर्मियों में तो बच्चे जो है, ये जो है पूरी इंडियनाइज है, इसमें कोई दो इंग्रेडिएंट हैं और ये इलायची जो है ना थोड़ी पीस के डाल दी हैं। और आप चाहें तो इसमें नट्स भी डाल सकते हैं। मैं थोड़े नट्स डालूंगा, बाद में डालूंगा। इलायची एक फ्लेवर के लिए डाल दी है, खुशबू के लिए। और ये इलायची मिक्स करके दूध बहुत गाढ़ा हो गया है, इसकी कंसिस्टेंसी बहुत हाई हो गई है। और दूध आप देख, देख आपको दिख ही रहा होगा कि कलर भी चेंज हो गया है, कंसिस्टेंसी हाई हो गई है। और महक तो इतनी खूबसूरत आ रही है कि इसमें कार्डमम इलायची की महक बहुत ही सुंदर आ रही है। दूध और इलायची जो हमारा इंडियन टेस्ट है, इंडियन कल्चर है, जो जो हम रबड़ी Icecream खाते हैं। और इसको जो है एक मैंने एयर टाइट कंटेनर लिया है, उसमें जो है ठंडा करने के बाद इसमें डाल दे रहा हूँ। डालने के बाद इसको मैंने पलट दिया है और इसकी सतह को बिल्कुल सर्विस करके आठ घंटे फ्रीज में रख दूँगा। फ्रीज में रखने के बाद आठ घंटे बाद निकालूंगा। ये Icecream बहुत ही पैलेटेबल, सॉफ्ट और हार्ड जमेगी। अब मैं आठ घंटे बाद देखता हूँ कैसी जमी है ये। आठ घंटे बाद मैंने देखा Icecream बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी और क्रंची बनी हुई है। और ये Icecream देखने में बहुत सुंदर है और खाने में भी इतनी सुंदर है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो जरूर सब्सक्राइब करें। ये देखो बहुत बहुत बढ़िया और बहुत टेस्टी Icecream है। Thank you for watching my video.